हेलो एवरीबॉडी, आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं वो है rights of religious minorities in India. Franklin Roosevelt ने कहा था कि कोई भी कंट्री सर्वाइव नहीं कर सकती है जब तक कि वो एक्सेप्ट ना कर ले फंडामेंटल डेमोक्रेसी को। और फंडामेंटल डेमोक्रेसी को तभी कहा जा सकता है कि एक्सेप्ट कर लिया गया है जब जो माइनॉरिटीज़ की राइट्स हैं उन्हें रिकग्नाइज़ किया जाए। ऐसा माना जा सकता है कि माइनॉरिटीज़ के बिना डेमोक्रेसी नहीं हो सकती है, और अगर डेमोक्रेसी नहीं है तो यहाँ पर माइनॉरिटीज़ का क्वेश्चन ही अराइज़ नहीं होता है। इसके पहले हम इस बात को समझें कि इंडिया में माइनॉरिटीज़ के पास क्या राइट्स हैं। यहाँ पर हमारे लिए ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि माइनॉरिटी होता क्या है। जो एक्सप्रेशन है माइनॉरिटी, उसे डिराइव किया गया है एक लैटिन वर्ड से जो कि है माइनर और जिसका सफिक्स है इटी। इसका मतलब होता है small in number. Article 30 clause 1 में टर्म्स को इस्तेमाल किया गया है लिंग्विस्टिक और रिलीजियस माइनॉरिटीज़ को। यहाँ पर जो शब्द और इस्तेमाल किया गया है इसका मतलब ये है कि जो माइनॉरिटी है वो लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी भी हो सकती है या फिर रिलीजियस माइनॉरिटी भी हो सकती है, और इसका मतलब ये है कि यहाँ पर दोनों का होना ज़रूरी नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन में जो टर्म माइनॉरिटी है उसे इस्तेमाल किया गया है पर डिफ़ाइन नहीं किया गया है। केरला एजुकेशन बिल में सुप्रीम कोर्ट ने अपना ओपिनियन प्रोवाइड किया था। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया था कि ऐसा कहना बहुत ज़्यादा आसान होता है कि वो कम्युनिटी जो कि 50% से कम हो उसे माइनॉरिटी कम्युनिटी कहा जा सकता है। पर यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है कि 50% ऑफ what? क्या यहाँ पर जो 50% है उसका मतलब ये होना चाहिए कि जो इंडिया की एंटायर पॉपुलेशन है उसके 50% से कम, या फिर जो स्टेट की एंटायर पॉपुलेशन में 50% से कम लोग होते हैं वो माइनॉरिटी में आते हैं। यहाँ पर ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है कि कोई कम्युनिटी स्टेट में तो मेजॉरिटी में हो पर कंट्री में माइनॉरिटी में हो। कोई कम्युनिटी स्टेट के किसी पार्ट में मेजॉरिटी में हो पर स्टेट में माइनॉरिटी में हो। अब यहाँ पर क्वेश्चन यही उठता है कि जब बात आती है माइनॉरिटी को समझने की तो यहाँ पर लाइन कहाँ पर ड्रॉ की जानी चाहिए। क्या यहाँ पर कंसिडरेशन में लिया जाना चाहिए डिस्ट्रिक्ट को या फिर टाउन को या फिर म्यूनिसिपैलिटी को या फिर वार्ड्स को। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा गुरु नानक यूनिवर्सिटी के केस में कहा गया था कि जब बात आती है रिलीजियस या फिर लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी की तो वो माइनॉरिटी होना चाहिए पूरी इंडिया में। अगर यहाँ पर बात आती है ऐसे किसी लॉ की जो कि एक स्टेट लॉ है तो यहाँ पर माइनॉरिटी निकाला जाएगा स्टेट को मद्देनज़र रखते हुए।
अगर कोई ऐसा लॉ है जो कि पूरी कंट्री पर लागू होता है तो यहाँ पर पूरी कंट्री में जो माइनॉरिटीज़ हैं लिंग्विस्टिक या फिर रिलीजियस, तो उन्हें कंसिडरेशन में लिया जाएगा। पंजाब में हिंदुओं को रिलीजियस माइनॉरिटी की तरह देखा जाता है, वहीं आर्य समाजीज को भी पंजाब में रिलीजियस माइनॉरिटी माना जाता है। Religious freedom through the constitution. India में काफ़ी सारे रिलीजन्स पाए जाते हैं और इसके साथ ही रिलीजियस फ्रीडम को प्रोटेक्ट किया जाता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के द्वारा। भारत में हिंदुइज्म वास्ट मेजॉरिटी में है। कंट्री की फोर फिफ्थ पॉपुलेशन हिंदू है। प्रोटेक्शन ऑफ रिलीजियस फ्रीडम दिया गया है आर्टिकल 25 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में। हर व्यक्ति को अधिकार है कि वो एंजॉय करे फ्रीडम ऑफ रिलीजन को और अपने रिलीजन को प्रैक्टिस कर सके। इंडिया में जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं वो कॉन्स्टिट्यूट करते हैं वन फिफ्थ ऑफ इंडिया को। उनकी भी राइट्स को प्रोटेक्ट किया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट केसेस हैं। Hindu religious endowment Madras versus Shri Lakshmi Indira Tirtha Swami of Shirur Mutt. इस केस में रिलीजियस प्रैक्टिसेस का जो टेस्ट है उसे ले डाउन किया गया था। इसमें सेवन जज की बेंच थी सुप्रीम कोर्ट की। Mohammad Hanif Qureshi versus state of Bihar. 1958 के इस केस में सुप्रीम कोर्ट के सामने ये प्रश्न रखा गया था कि जो लॉज है कैटल स्लॉटर को लेकर बिहार में, उत्तर प्रदेश में और मध्य प्रदेश में, क्या वे इन्फ्रिंज करते हैं फंडामेंटल राइट्स को आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 क्लॉज 1 जी को और आर्टिकल 25 को। Minority rights in India. Seventeen century में मॉरल और पॉलिटिकल थ्योरी थी कि एक व्यक्ति के पास में कुछ बेसिक राइट्स होती है जो कि स्टेट को उसको प्रदान करनी चाहिए। Part three of Indian constitution provide करता है बेसिक फंडामेंटल राइट्स को। आर्टिकल 15 आर्टिकल 15 प्रोहिबिट करता है डिस्क्रिमिनेशन को on the grounds of religion, race, caste, sex और place of birth. Article 17 abolition of untouchability. Article 17 के द्वारा अनटचेबिलिटी को अबॉलिश किया गया है और उसकी प्रैक्टिस चाहे किसी भी फॉर्म में हो उसे फॉरबिड किया गया है। Article 25 freedom of conscience and free profession, practice and propagation of religion. हर एक व्यक्ति को स्वतंत्रता प्रदान की गई है कि वो अपने धर्म को फॉलो करे, माने, उसका प्रचार करे। Article 26 आर्टिकल 26 ये कहता है कि हर एक रिलीजियस डिनोमिनेशन को या फिर सेक्शन को ये अधिकार है कि वो इस्टेब्लिश करे और मेंटेन करे इंस्टीट्यूशन को रिलीजियस और चैरिटेबल पर्पसेस के लिए, कि वे अपने रिलीजन से रिलेटेड मैटर्स को अपने तरीके से मैनेज करें। रिलीजियस डिनोमिनेशन और अन्य सेक्शंस को ये अधिकार दिया गया है कि वो अक्वायर कर सकते हैं मूवेबल या फिर इमूवेबल प्रॉपर्टी। वे इस प्रॉपर्टी को एडमिनिस्टर कर सकते हैं in accordance with law. Article 27 किसी भी व्यक्ति को कंपेल नहीं किया जा सकता है टैक्सेस को पे करने के लिए। टैक्सेस जिनका प्रोसीड इस्तेमाल किया जाएगा इन पेमेंट ऑफ एक्सपेंसेस किसी रिलीजन के प्रमोशन या फिर मेंटेनेंस के लिए। आर्टिकल 28 कहता है कि रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस को फॉलो नहीं किया जाएगा किसी भी पर्टिकुलर educational institution में। आर्टिकल 29 कहता है कि किसी भी सिटीज़न को डिनाई नहीं किया जाएगा एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में एडमिशन के लिए on the grounds of religion, race या फिर कास्ट। आर्टिकल 30 प्रोवाइड करता है कि माइनॉरिटीज़ को अधिकार दिया जाएगा to establish and administer educational institutions. Article 30 clause 1 linguistic और रिलीजियस माइनॉरिटीज़ को दो अधिकार प्रोवाइड करता है, right to establish educational institution of their choice और right to administer educational institution of their choice. Article 30 clause 2 कहता है कि जब स्टेट के द्वारा एड प्रोवाइड किया जाएगा एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को, तो यहाँ पर जो स्टेट है वो डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकती है किसी ऐसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के साथ में जिसे इस्टेब्लिश किया गया है किसी रिलीजियस माइनॉरिटी के द्वारा। Ahmedabad Saint Xavier's College versus State of Gujarat. इस केस में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया था कि जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं वो इस्टेब्लिश और एडमिनिस्टर कर सकती है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को, और ये एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है जो कि आर्टिकल 30 क्लॉज 1 में कही गई है। SC Mittal versus Union of India के केस में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया था कि अगर कम्युनिटी को बेनिफिट लेना है आर्टिकल 30 क्लॉज 1 का, तो उसे ये प्रदान करना होगा कि वो कम्युनिटी एक रिलीजियस या फिर लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी है और ये जो इंस्टीट्यूशन है वो उसी कम्युनिटी के द्वारा इस्टेब्लिश किया गया है। इन दोनों कंडीशंस को सेटिस्फाई करे बगैर जो राइट्स यहाँ पे प्रोवाइड की गई है उन्हें क्लेम नहीं किया जा सकता है। Andhra Pradesh Christian Medical Association versus Government of Andhra Pradesh. इस केस में कोर्ट के द्वारा कहा गया था कि जो इंस्टीट्यूशन है क्वेश्चन में वो एक माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन नहीं है।
कोर्ट के द्वारा बताया गया कि जो प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया गया है आर्टिकल 30 क्लॉज 1 के द्वारा, वो ऐसे इंस्टीट्यूशंस को अवेलेबल नहीं है जिनका जो मेन मोटिव है वो बिजनेस है। Ahmedabad Saint Stephen's College versus Government of Gujarat. Court के द्वारा इस बात को ऑब्जर्व किया गया कि हर एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, चाहे फिर वो किसी भी कम्युनिटी का हो, वो एक मेल्टिंग पॉट होता है हमारी नेशनल लाइफ में, और इसीलिए यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वहाँ पर एक प्रॉपर मिक्स हो स्टूडेंट्स का जो कि अलग-अलग कम्युनिटीज़ से आए। कोर्ट का ये कहना था कि जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं वो किसी अन्य माइनॉरिटी के स्टूडेंट्स को या फिर किसी मेजॉरिटी के स्टूडेंट को मना नहीं कर सकते हैं एडमिशन के लिए। National Commission for Minority Educational Institutions Act 2004, ये जो एक्ट था वो 2004 में पास किया गया था स्ट्रेंथन करने के लिए माइनॉरिटी एजुकेशन को भारत में। इस एक्ट ने अलाउ किया direct affiliation of minority educational institutes to central universities. इस एक्ट को इनैक्ट किया गया था माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट्स में better quality of education provide करने के लिए। इस एक्ट के द्वारा बताया गया कि अगर कोई भी माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सीक कर रहा है एफिलिएशन को फ्रॉम सेंट्रल यूनिवर्सिटी, तो ऐसा एफिलिएशन उसे ग्रांट किया जाएगा। हम ये कहकर कंक्लूड कर सकते हैं कि इंडिया जैसी एक वास्ट कंट्री में जहाँ पर काफ़ी सारे रिलीजन्स हैं और माइनॉरिटी और मेजॉरिटी के बीच में डिफरेंस है, यहाँ पर माइनॉरिटीज़ को उनके अधिकार प्रोवाइड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस बात को मेक श्योर करने के लिए कि जो माइनॉरिटीज़ हैं वो भी डेवलप कर सकें।